हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को मेरे YouTube channel yum moms kitchen में। आज मैं बनाऊंगी pizza base, जो कि बिल्कुल ही कम खर्चों में, कम समय में घर में ही बना के रेडी कर सकते हैं। तो चलिए मैं बना के बताती हूँ। तो सबसे पहले हम मैदा ले लेंगे, 400 ग्राम जितना मैदा ले लेंगे। इसको अच्छे से हम पहले ही छान लिए हैं। एक कटोरी दही ले लिए हैं। नमक है एक चम्मच नमक, एक चम्मच चीनी, एक चम्मच बेकिंग पाउडर, पानी, चार चम्मच रिफाइन ऑयल। तो पहले हम हम चीनी, नमक, बेकिंग पाउडर तीनों को हम डाल देंगे इसी में। इसको अब मिला देंगे और इसमें हम रिफाइन भी डालेंगे। थोड़ा सा रिफाइन हम बचा लिए हैं लास्ट में लगाने के लिए, तीन चम्मच जितना डाल दिए। इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। फिर इसमें हम दही डालेंगे। दही घर का फ्रेश दही होना चाहिए। इसको भी इसी में हम मिलाएंगे। अब थोड़ा थोड़ा हम पानी डालेंगे। पानी एक गिलास है मेरा, देखते हैं कितना लग जाता है। एक बार में पूरा पानी न डाले, थोड़ा थोड़ा पानी करके डो के तरह हम इसका डो लगाएंगे। अब इसको अच्छे से हम गूँथेंगे। जैसे रोटी के लिए हम आटा गूँथते हैं उस तरह से इसका भी डो हमको गूँथना है, लेकिन ये थोड़ा सा नरम रहेगा। इसको अच्छे से हम चारों तरफ बर्तन का भी होगा सब बढ़िया से हम चारों तरफ घुमा घुमा के चारों तरफ का भी सूखा मैदा जो है थोड़ा थोड़ा लपेट लपेट के हम अच्छे से देखिए मसल मसल के डो को हम रेडी करेंगे। देखिए डो मेरा रेडी हो गया।
बिल्कुल चिकना डो रेडी हुआ। अब थोड़ा सा हाथों पे हम तेल लगाएँगे, जो बचा तेल है वो हम लगा लेंगे और इसको हम लास्ट में चिकना कर देंगे। देखिए अब मेरा डो रेडी हो गया। अब इसको हम दो घंटों के लिए ढक के रख देते हैं। अगर आपको ज़रूरी हो तो एक घंटा में भी आप बना सकते हैं, अगर ज़रूरी नहीं है तो दो घंटा। पानी देखिए मेरा इतना लगा है, एक चौथाई गिलास तेल थोड़ा बच गया है। अब देखिए मेरा दो घंटा हो गया। देखिए अच्छा से फूल गया है। अब थोड़ा सा हम मिला देंगे। चीनी डाले हैं तो थोड़ा सा नरम होगा तो अच्छे से हम मिला लेंगे। ऊपर तेल भी मेरा था तो अच्छे से मिल जाएगा, हाथ में भी बिल्कुल नहीं लगेगा। अब इसको हम लोई बना लेंगे। अब आप बड़ा छोटा जिस हिसाब से खाना चाहते हैं वो हिसाब से हम बेस को बनाने के लिए हम जितना पार्ट में आपको लोई बनाना है हम छः पार्ट में डिवाइड करेंगे। अब इसको हम चिकना कर देंगे। देखिए बिल्कुल हम गोल आकार देंगे। अब थोड़ा सा हम सूखा मैदा लगाएंगे, इसको हम ढक देंगे। अब इसमें थोड़ा सा हम सूखा मैदा लगाएंगे। इसको थोड़ा हथेली से हम दबा के हम गोल कर देंगे। सूखा हम मैदा लगा के अब इसको बेलेंगे। न ज़्यादा मोटा न ज़्यादा पतला हमको पिज़्ज़ा का बेस जैसा इसे फूलेगा तो और भी मोटा होगा। तो मैं दिखा दे रही हूँ। देखिए गोल बन गया। अगर इस समय चाहे तो आप कोई ढक्कन भी हो उससे अगर कट करने से एक साइज का होने के लिए कट भी कर सकते हैं। हमको कट नहीं करना है। देखिए इस तरह का मोटापा है। अब हम एक पैन गरम कर लेंगे बिल्कुल धीमी फ्लेम में। अब इसी में हम डाल देंगे।
अब इसको हम पाँच मिनट सेक लेंगे ऊपर से। तब तक हम दूसरा लोई उठाएँगे। तब तक इसको हाथों से हम चिकना करके बेल लेंगे। इधर हम बेल लिए। देखिए, उधर थोड़ा थोड़ा मेरा फूलना शुरू हुआ है हुआ है। तब हम चम्मच से, कांटेदार चम्मच से हम इसका छेद करेंगे। नहीं तो रोटी जैसा फूल जाएगा। आप नीचे भी चम्मच से हम छेद कर सकते हैं, लेकिन इस समय करने से दो फ़र्क आएगा। मैं बाद में भी बताऊँगी आपको। इस समय करने से बड़ा बड़ा हॉल होता है और नीचे करने से छोटा छोटा होता है। तो अभी इसमें मसाला डालने से बिल्कुल बढ़िया मसाला होगा, अंदर तक फ्लेवर जाएगा। तो आपको जैसा मन हो उस तरह से कर सकते हैं। देखिए नीचे भी हम कर रहे हैं। तो दोनों तरफ़ से आपको जैसे सुविधा हो उस तरह से आप कर सकते हैं। हम दोनों का हॉल भी बताएँगे आपको लास्ट में। देखिए ये भी बनेगा, वो भी बनेगा, दोनों का अलग अलग डिजाइन रहेगा। ये थोड़ा बड़ा रहेगा, वो छोटा रहेगा। इसमें मसाला अंदर तक जाएगा। देखिए पूरा अंदर तक मसाला जाएगा। जब ये हल्का हल्का फूलने लगे तब अगर आप छेद करेंगे तो ऐसा होगा। आपके पास दो ऑप्शन है, जैसे करना पसंद करते हैं उस तरह से आप छेद कर सकते हैं। लेकिन फूला नहीं था मेरा, उसी समय कीजिएगा, फूलने मत दीजिएगा। अब इसको दो से तीन मिनट में हम पलट देंगे। पाँच से छः मिनट बिल्कुल धीमी फ्लेम पे इसको दोनों तरफ़ पका लेना है। अब पीछे भी हम चेक कर लेंगे। देखिए बिल्कुल बढ़िया से हो गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। देखिए फूला भी है, हम बेले थे उससे ज़्यादा फूल फूल के बिल्कुल नरम नरम बना है। तो इससे हम एक प्लेट में डाल देंगे, दूसरा वाला बैच हम डालेंगे।
तो जब भी आपको मन हो pizza base, pizza खाने का तो pizza base बना के घर में रख सकते हैं। इसे स्टोर भी कर सकते हैं आराम से, तीन चार दिन तक आराम से आप खा सकते हैं। बच्चे को कभी भी मन कर जाता है कुछ खाने का तो इस तरह से आप बना के उन्हें फटाफट खिला सकते हैं। ऐसे ही करके हम धीरे धीरे सारे कर लेंगे। देखिए, ऐसे भी आप बना के रख दीजिएगा फ्रिज में। तो कुछ भी नहीं घर में हो तो टोमेटो सॉस भी लगा के कुछ भी डाल देंगे ऊपर से टॉपिंग तो बच्चे खा सकते हैं। देखिए मैं जो हॉल किए थे, ये छोटा वाला हॉल ऊपर वाला है, ये नीचे वाला बड़ा बड़ा हॉल है जो हम ऊपर में किए थे। तो इसमें अंदर तक जो हम मसाला डालेंगे तो अंदर तक चला गया जाएगा। तो यही फ़र्क है दोनों में, आपको जिस तरह से मन हो आप बना के खा सकते हैं। देखिए, बिल्कुल मार्केट की तरह जैसे मार्केट से लाते हैं उस तरह से बना है, बिल्कुल स्पंजी भी है। तो मैं पिज़्ज़ा भी बना के आपको दिखा दे रही हूँ आपको कितना आसानी से घर में ही कैसे पिज़्ज़ा बना लेंगे। तो इस तरह से तो बेस आप बना के रख दिए। अगर आपको पिज़्ज़ा बनाना है तो आप पिज़्ज़ा कैसे बनाएंगे, तो भी मैं थोड़ा सा दी हूँ इसमें, तो हम बना के भी आपको दिखा दे रही हूँ। तो चलिए एक हम बेस ले लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा chilli sauce, tomato sauce mix कर दिए हैं और हम लगा दिए हैं। बिल्कुल ये आपको जल्दी जब बनाना हो बच्चों के लिए तो इस तरह से आप पिज़्ज़ा बना लेंगे। अब थोड़ा सा जो भी घर में सब्जी हो आप लगा दीजिएगा। तो हम थोड़ा सा प्याज लगाएंगे, थोड़ा सा शिमला मिर्ची लगाएंगे, कहीं कहीं पे आप डाल दीजिए। थोड़ा सा हम टमाटर भी लगा देंगे। जो भी आपके पास घर में अवेलेबल सब्जी हो, नहीं कुछ भी हो तो प्याज भी डाल के आप बच्चे को अगर दे देंगे तो वो भी खुशी से खा लेंगे। ये हम मोजरेला चीज़ घर में जो बनाए थे इसका वीडियो हम डाल दिए हैं, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो आप घर में भी चीज़ कैसे बनाएं उसका मैं वीडियो डाल दी हूँ। तो घर में दूध से कैसे चीज़ बनाते हैं उस तो बहुत ही आसान तरीके से आप बना सकते हैं। इसके लिए मैं वीडियो डाली हूँ, वहाँ से जाके देख सकते हैं। एक क्यूब वाला भी है, तो दोनों चीज़ हम डालेंगे। क्यूब वाला को भी हम क्रश करके इसके ऊपर से डाल देंगे।
और ऊपर से हम थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे। इधर हम पैन चढ़ा दिए हैं, उसके ऊपर से हम बटर पेपर डाल दिए हैं। आप नहीं भी डाल सकते हैं, हम थोड़ा सा गर्म अगर हो ज़्यादा तो नीचे जल लेना, इसलिए बटर पेपर हम सिर्फ डाल दिए हैं। मैं बाद में दिखाऊंगी आपको बटर पेपर कैसा गर्म हो जाता है। अब इसे ढक दीजिए, बिल्कुल पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाएगा इस तरह का पिज़्ज़ा। अगर आप बेस बना के रखे हैं तो पाँच मिनट में इस तरह का पिज़्ज़ा झटपट से आप बना के बच्चों को खिला सकते हैं। आप भी अगर जल्दी में कहीं निकलना है तो आप भी इस तरह से बना के खा सकते हैं। तो आप इसे ज़रूर एक बार बना के खाइएगा, आपसे कैसी बनती है वो भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो पसंद भी आती हो तो लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर भी हो सके तो कीजिएगा। अब इसे हम पाँच मिनट पका लेंगे। जब तक पाँच मिनट पकेगा तब तक हम दूसरा पिज़्ज़ा रेडी कर लेंगे टॉपिंग लगा के। अभी मेरा पाँच मिनट इधर भी पक गया। अब इसे ढक्कन हटाते हैं। देखिए पास से दिखा दे रही हूँ। देखिए वाओ, कितना बढ़िया पक के रेडी हो गया है फ्रेंड्स। तो इसे आप झटपट से बना के कभी भी खा सकते हैं। अगर मेरी वीडियो पसंद आती हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।